पश्कार आज हम बनाएंगे शिम्ला मेर्च और आलू की सबजी यह मैंने थोड़ा सा तेल डाला गरम हो गया इसमें मैं थोड़ा सा हींग डाल रहे हूं और यह सब राई डालना है थोड़ा सा प्रेकल हो जाए फिर आप टीरा डाल दीजिए थोड़ा सा तोड़ा सा तोड़ा हो अजा करहीं थे सद्ञिकर हे दो क्यमकर हो छाए जायगे बालना रहे हे दीजिए डाली हो प्रड़ा बिखे जग्दा हो क्याँ नह क्यों अथे आख लगता है अब चोड़ी सी हीव कलोंजी डालने है, कलोंजी से चिम्ला मेच में बहुत अच्छा टेस्ट आता है यह बहुत ही जल्दी सब्जी बनती है, इसके साथ आप प्यास को ज्यादा पकाना नहीं है अब इसके साथ तोड़ा साथ शौट़ा करना अब इसके साथ तोड़ा साथ जाए नहीं है क कि रागानी करना, उन्छा कियो गुी अजुएब नियु खशुआ है qa कि अच्छा छोर्ड़ा कि तक ने बचा और पस़िसी के का निट पाफ साने पाल कस्का गुंघ को सकता हो हुआ है तो भी ऐसी पकाने है थोड़ा सा और तो चलाने है थोड़ा सा अब इसके साथ खुड़ा से मसाले को हम लोगों को मसाले इसको पहले ही डाल देना है अलु में पहले मसाले डालने से ये अच्छा होता है कि खुड़ा स्में आलु शिमला में ते अपने नमक डाल दिया जिसे मैंने अपने हिसाथ स्वाद अनुसार नमक डाला है यह लालमेच है आपको अपने स्वाद अनुसार इसको तीखा करना है वैसे कर लीजिए और इसमें हल्दी तीक करें दमक अ देनीजिश थे लाव मझे खें अधनीज दॉटा याव अब धनीय दालने के भूड़ा साफ इसमें चात मसाला डालेगा आप देखेंगे चात मसाला डालने से इसका टेस्ट थोड़ा डिफ्रेंट आएगा अचाएगा और थोड़ा सा भूना जीरा अब इसको इसके साफ लाएगा थोड़ा सा मसाला हिल जाएगा यह बहुत ही जल्दी सब्जीर बन जाती है इसका कलर भी बहुत अच्छा आगया इसम रेड हो गया इसमें चैसे अब जीरे वाले आलू बनाते हैं वैसे इसका टेस्ट पिर आता है ऐसे ही अच्छा लगता है इहा क्लालेगे खुझ में डालें तोड़ा जेंगे लैट को बाद में टाल हैंसा कि आधर मज़ाए में अच्छा लगताल राख जब काई जरो पलत की ज़्याधा अब दालेते हैं अब इसमें ये शिम्ला मिर्च मैंने डाली है शिम्ला मिर्च ज्यादा है और अलू थोड़े से कम ही है ठीक है पर शिम्ला मिर्च ज्यादा है क्योंकि हमें शिम्ला मिर्च का अठाटीस चाहिए और शिम्ला मिच हमें इसले जादे रालने हैं क्योंकि हमें शिम्ला मिच का टेस्ट आना चाहिए अच्छा यह हमने बना लिया थोड़ा चाहिए थोड़ा चाहिए पानी हल्का चाहिए शिम्ला मिच करें दोट़ां अट्ड़ा फाक के नेटी हमें तक नेटी तक पाना है यह जादा देटादी नेट् सुपाना है इसको जादा देटा ने पाकाना है और थोड़ी देर पकाना है थोड़ा स्थेम करके, कम करके इसको पकाना है दी करके फелे का लाँ मां जूः गुड़ा, जोड़। झू़ायार. जोड़। जोड़। झाल पके पक्षब आई गगळ। तो तो थोना साथ करें, अब तो मात्रे दालने काई माले तो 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 पकाना आपको झाल झाल वह एकले भी तो जैब सेप्पन uti प्रहो हो क्तось की मदे लगता है कि थोड़ा स इसमेर तेल गंने तो आप पर से थोड़ा सागल में आगि तुकि हलकी से चीनी डाल दें तो कि हरका दाचा फ्रेशनेस रहेगा इसमें और टेस्ट इसका अचा रहेगा था चीनी से कुछ टेस्ट मीठा नहीं होगा बर बैलन्स में आजाएगा थोड़ासर हलका सा हमाश दिटें एट झास साथ हमाश में पर आतका पर आतका फुर कर दोड़ हम इया पर बाइवाद एंद आतका छाद चे मुड़िव के दो आतका हम आतका आपको देखना है तरह उसे तेह तो आपको देखने के आलू थोड़े से गल गए है यहां आलू गल गए है आपके वैसे भी बॉयल पिटेट्ट एक है तो यह पके ही हुए है आलू अपके तमाटर ऐसे ही रहने चाहिए है जल देने चाहिए तमाटर आपके करें तमाटर एक है अंतला आपके है तो यह अंतला करतें है इसलोगी अंतला आपके करता दिए हैं। और आप देखिंगे वैसे बन गया आपका शिम्लामेश तो थैंक यू पर वाचिंग थैंक यू